जय हिंद। आज हम जिस विषय पर बात करने वाले हैं वो आप यहाँ पर देख सकते हैं। सबसे पहले अब हम बात करने वाले हैं शाकाहारी का, मांसाहारी का और अंतिम में जो हम बात करेंगे वो है sarvahari, ठीक है। तो चलिए वीडियो को बिना समय गवाए हम शुरू करते हैं और यहाँ पर देखते रहिए और ज़रा सा इसका हम साइज छोटा करते हैं और देखिए गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पर लिखा क्या हुआ है। तो सबसे पहले यहाँ पर लिखा हुआ है शाकाहारी। अगर हम शाकाहारी का इंग्लिश देखें तो वो हमारा क्या आ जाता है, वेजिटेरियन। और एक और हमारा आ जाता है वो हमारा क्या है, हार्बीवोरस। तो गाइज कहने का मतलब ये है कि शाकाहारी की जगह पर ये वाला इंग्लिश मीनिंग दे देगा या तो ये दे देगा, यानी दोनों में से अगर आपको कोई भी इंग्लिश मीनिंग दे दिया जाएगा तो आप घबराइएगा मत, दोनों का मतलब सेम ही होता है, ओके। तो अब आपसे ये भी पूछा जा सकता है कि शाकाहारी क्या होता है, शाकाहारी हम किसे कहते हैं, शाकाहारी का परिभाषा क्या होता है। तो ये सब कुछ चीज़ें आपसे पूछी जा सकती है, तो आप घबराइए मत, आज के बाद आप लिख दीजिएगा, ठीक है। तो यहाँ पर आप देखिए बहुत ही आसानी से है, वो क्या है, तो यहाँ पर परिभाषा में आपको बहुत ही आसानी से मिल जाएगा कि यहाँ पर कह क्या रहा है कि जो जंतु पेड़ पौधे से प्राप्त भोजन को खाता हो उसे हम क्या कहते हैं, शाकाहारी कहते हैं। तो यहाँ पर सिंपल से मैंने लिख दिया है कि जो जंतु पेड़ पौधे से प्राप्त भोजन को खाता हो उसे हम क्या कहते हैं, शाकाहारी कहते हैं। जैसे पेड़ पौधे से क्या क्या चीज़ें प्राप्त होती है तो आप सबको पता है आलू, टमाटर, बैगन, आम, गाजर और फल और बहुत सारे फल होते हैं। तो यार ये सब कहाँ से प्राप्त होते हैं, ये सब हमारे पेड़ पौधे से प्राप्त होते हैं। तो इन्हीं को जो खाते हैं ना उनको ही हम क्या कहते हैं, शाकाहारी कहते हैं। जैसे घास भी ये क्या है, शाकाहारी है। तो घास, साग ये सब क्या है, शाकाहारी पादप है। तो इन्हीं को जो खाते हैं उनको क्या कहते हैं हम, शाकाहारी कहते हैं। तो जैसे में आप देखते हैं तो हिरन हो गया, गाय हो गया, हमारा भैंस हो जाता है और बकरी और इसके साथ साथ भेड़ हो जाता है और इत्यादि कई जानवर है, ठीक है। तो यहाँ तक की बात है आपको समझ आई कि नहीं आई? अगर आपको आ गया हो तो चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं और जानते हैं आगे की चीज़ें। तो शाकाहारी आपको कोई डाउट है तो ज़रूर बताइएगा। अब हम आगे चलते हैं मांसाहारी के ऊपर। तो आपको बहुत ही आसानी से मांसाहारी दिख भी रहा होगा। यहाँ पर आपको आसानी से क्या दिख रहा है, मांसाहारी। मांसाहारी यहाँ पर लिखा हुआ है और इसका इंग्लिश क्या है, नॉन वेजिटेरियन। इसको और भी इंग्लिश में कह सकते हैं कार्निवोरस। तो ये दोनों का मतलब सेम ही होता है। ये दोनों का अगर हिंदी मीनिंग देखा जाए तो हमारा मांसाहारी ही होता है। तो ये दोनों में से अगर आपको कोई भी दिया रहेगा तो आपको घबराना नहीं है, ठीक है।
यहाँ पर आपको परिभाषा में क्या है आप देखिए, तो यहाँ पर आपको लिखा हुआ है कि जो जंतु केवल और केवल मांस खाता हो, जी हाँ, जो जंतु केवल और केवल मांस खाते हैं उन्हीं को क्या कहते हैं हम, मांसाहारी कहते हैं। ठीक है, तो जैसे में आप देख सकते हैं हमारे सामने क्या क्या है, तो जैसे में आप देख सकते हैं सिंह, बाघ, चीता, पालतू कुत्ते एवं बिल्लियाँ, सील, लोमड़ी, लकड़बग्घा और रीछ। और हालांकि जो हमारे बिल्ली और कुत्ते क्या आते हैं ये सर्वाहारी में भी आते हैं। तो ये सब चीज़ें हैं जो कि आप डरिएगा मत, ठीक है। तो मांसाहारी आप समझ गए होंगे। मांसाहारी में बस आपको ये परिभाषा ख्याल रखना है कि जो जंतु केवल और केवल मांस खाते हैं। ओके, तो चलिए ये भी चीज़ आपको बहुत ही आसानी से आ गया होगा। तो अब हम आगे की चीज़ें बहुत ही आसानी से जानते हैं। तो यहाँ पर आगे की चीज़ें में हमारा आ जाता है वो क्या है, सर्वाहारी। तो सर्वाहारी में आप देख सकते हैं यहाँ पर लिखा क्या हुआ है। तो सर्वाहारी का अगर हम इंग्लिश मीनिंग देखें तो वो हमारा क्या जाता है, ओमनीवोरस। तो यहाँ पर देख सकते हैं, और इनका जो परिभाषा है कुछ इस प्रकार की है। तो यहाँ पर परिभाषा में क्या है कि जो जंतु पेड़ पौधे तथा कुछ जंतुओं से प्राप्त भोजन को खाता हो उन्हीं को क्या कहते हैं हम, सर्वाहारी कहते हैं। जैसे में आ जाते हैं हम मनुष्य, बिल्ली, कौवे, ये सब क्या हैं, ये सब सर्वाहारी जंतु हैं, क्योंकि ये सब क्या करते हैं, पेड़ पौधे से प्राप्त जैसे साग, आलू, बैंगन, टमाटर, ये सब हम लोग भी खाते हैं। और जंतुओं से प्राप्त भोजन जैसे कि कभी काल मछली लोग खाते हैं, अंडे खाते हैं और बहुत सारी चीज़ को खाते हैं। तो जंतुओं से प्राप्त होते हैं अंडे, मछली, ये सब दूध, ये सब क्या है, जंतु से ही प्राप्त होते हैं। तो बस आपको सर्वाहारी में ये चीज़ ख्याल रखनी है कि जो जंतु पेड़ पौधे से प्राप्त भोजन को खाता हो तो पेड़ पौधे से प्राप्त क्या क्या चीज़ हैं आपको पता है, साग हो गया, टमाटर, बैंगन, आलू, प्याज, ये सब पेड़ पौधे से प्राप्त हो रहे हैं, ठीक है। और कुछ जंतुएं जैसे आप देख सकते हैं, आपको मुर्गी हो गया एंड मुर्गी से अंडा हो गया और गाय से हो गया दूध, तो ये सब जंतु से प्राप्त होते हैं और कुछ जंतुओं को खाते हैं। तो जो जंतु पेड़ पौधे तथा कुछ जंतुओं से प्राप्त भोजन को खाते हैं उन्हीं को क्या कहते हैं हम, सर्वाहारी कहते हैं, जिसे इंग्लिश में कहें तो ओमनीवोरस। तो ये चीज़ आपको क्लियर हुआ या नहीं हुआ? अगर ये चीज़ आसानी से आपको क्लियर हो गया हो तो चलिए आज के इस वीडियो को हम यहीं पर समाप्त करते हैं। और यहाँ पर जो भी चीज़ मैं बताया हूँ इससे रिलेटेड अगर आपको कोई डाउट है ना तो नीचे ज़रूर लिखिएगा, ठीक है। तो मिलते हैं एक नए दिन नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बने रहिए और जुड़े रहिए। Bye bye, take care, best of luck.